बच्चों कैसे आप सब आशा करती हूँ, आप अपने गरों में सब स्वस्त होंगे आज हम कक्षा साथ विशय हिंदी दित्य भाषा प्रथम सत्र उसका आज हम चैप्टर नंबर वन चित्र के संग संग उसके बारे में ज्यान प्राप करेंगे ये देखिए चैप्टर नंबर वन चित्र के संग संग चित्र पाट अब देखिए आप इस चित्र को जराध्यान से देखिए इस चित्र को हमें अवलोकन करना है अवलोकन मत्तल्ब इस चित्र में क्या क्या सामानी क्रियाए हो रही है यहां में उससे देखना है समझ ना यह हम और उसे बताना ऑब सबसे पहले देखिए किस चित्रमेे कों चुछे क्रीरिया हो साय की मि अधे लिए हैं एक आपको दिख़ार रहे होगा साइकर की दुखानों उला साय के टाइट में में पंक से हवा भर रहा है और उसके पीछे देखो एक कुंजरिन कुंजरिन मतलर सबजी बेचने वाली जो टोकरी में उसके बहुत साइज सबजी भर रखी हैं उने बेचने जा रहे है और उसके बाद देखो उसके बाजु में गुबारे वाला है गुबारे बेचने जा रहा है जिसके हाथ में कई पर इसके लावा इक सड़क आपको प्रकार तिखाई दिर रहा है और इसके पीछा घृटर बाइचा गितल सब्सकुमिते जिंगा है और हिख्षा चलनारे रावा को प्रतौत का द्हुत्ति करघा में धर सामने बालकनी में भी देखो दो वेक्ति आपको दिखाई दे रहे हैं और आकास में पक्षी उड़ते हैं आपको दिखाई दे रहे हैं अब आप देखिए हमें चित्र का हमने अवलोकन किया उसके अनुसार अभी हमें प्रश्णों के उत्तर देने हैं अब सबसे पहले देखें किनार में दिखा है गुबाया लगुबारा बेचने निकला है पताराम कर रहा है सड़क पर कई वान आते जाते दिखाई दे रहे हैं साइकल के अप्टायर में हवा भर रहा है कौजलीन सब्जी बेचने जा रही है इस वकार इस cancer होगा अब उसके बाद देखो second question आपका है गुबारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं गुबारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं क्यों कि हमें जैस भरी हुई है हवा भरी हुई है इसलिए हुँ हवा में उड़ते हुए दिखाई दे अब थर्ड question है ट्यूब में हवा क्यों भरी जाती अब ट्यूब में हम हवा क्यों बढ़ते है जब कम हो जाती है बिल्कुली नहीं रहती तब उसमें हम हवा बढ़ते और हवा बनने से क्या होता है जो टायर होता है कड़ा हो जाता है या वो ठक गया, जो भी आंसर लिको सही है, कुझने सब्जी बेचने वाली कहां कहां जा सकती है, अब सब्जी बेचने के लिए गर-गर, गली-गली मौले तब जा सकती है, अब देखो, इस चित्र का अवलोकन किया, अब इसके बाद पेज नंबर टू, हम कल उसके बारे में ग्यान प्राइब करेंगे, आज का ग्यान बस यहां तक आपका बहुत-बहुत धन्यवाद,